इस वीडियो में हम बात करेंगे Electrolytic cell की। तो Electrolytic cell एक ऐसा सेल है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। जो केमिकल एनर्जी में क्या करता है, कन्वर्ट करता है, उसको हम कहते हैं, ऐसी डिवाइस को हम कहते हैं Electrolytic cell. अब इसका मतलब हुआ क्या, केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करना। तो आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। मान लो कि हमारे पास यहाँ पर बीकर है और इसके अंदर ब्राइन भरा हुआ है। ब्राइन यानी कि NaCl का aqueous solution, NaCl plus water, ठीक है। अब अगर मैं इसके अंदर दो इलेक्ट्रोड डालूँ और इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दूँ, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, यहाँ पर मैंने बैटरी लगा दी और इसके अंदर क्या किया, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो किया, तो होगा क्या, कुछ टाइम बाद मुझे इस, मुझे इस कंटेनर में मिलेगा NaOH, H2 और Cl2 gas. तो देखो यहाँ पर हुआ क्या कि हमने इलेक्ट्रिसिटी दी जिससे कि केमिकल चेंज आया, जिससे कि क्या हुआ कि इन दोनों ने रिएक्शन की और हमें मिला यहाँ पर NaOH, H2 और Cl2। तो Electrolytic cell, तो ये आपका हो गया Electrolytic cell, जो कि क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी दे के हमने इलेक्ट्रिसिटी दी और उससे केमिकल रिएक्शन कराई गई है ना। अगर हम यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं देते ये इलेक्ट्रोड के थ्रू, अब बैटरी लगा के, तो ये केमिकल रिएक्शन नहीं होती, इसमें NaCl और वाटर ऐसे का ऐसे ही पड़ा रहता। अब एक्चुअल में यहाँ पर हुआ क्या, ये रिएक्शन कैसे हुई, तो देखो यहाँ पर हुआ क्या होगा, NaCl के एक्वा सॉल्यूशन में जो NaCl होगा वो अपने आयनिक फॉर्म में होगा, Na positive और Cl negative. ये अगर मुझे यहाँ पर NaCl से Na को एक्सट्रैक्ट करना है, मान लो कि मुझे यहाँ पर NaCl से क्या करना है, अलग Na करना है, है ना, और NaCl water में क्या है, आयनिक फॉर्म में है, Na positive Cl negative. तो Na का Na plus का Na बनने के लिए ज़रूरी है कि जो ये Cl negative है वो उसको इलेक्ट्रॉन दे दे, है ना। अगर Cl negative अपने जो इलेक्ट्रॉन है अगर वो Na को वापस कर दे तो Na plus change हो जाएगा Na में और Cl negative change हो जाएगा Cl में, और दो Cl connect हो गए आपस में Cl2 बना देंगे। लेकिन जब ऐसा होगा तो ये पॉसिबल है। अब देखो जो Cl है वो इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है और Na जो है वो इलेक्ट्रो पॉजिटिव है, तो Cl का Na को इलेक्ट्रॉन देना एक नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हो गया, है ना। मतलब कि जैसे क्या, अगर एक पहाड़ है, ऊपर पत्थर रखा हुआ है तो वो नीचे गिर रहा है तो ये तो स्पॉन्टेनियस हो गया, लेकिन पत्थर को अगर कोई नीचे है और उसको मुझे ऊपर लेके जाना है तो उस पत्थर का ऊपर जाना एक नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हो गई। एक कैसी प्रोसेस हो गई, एक नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हो गई, है ना। तो जो नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है उसको अगर मुझे करना है तो मुझे कोई ना कोई ड्रिवन फोर्स लगाना पड़ेगा, है ना। पत्थर तो यहाँ से ऊपर से नीचे इजीली आ जाएगा क्योंकि स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, लेकिन अगर ऊपर से नीचे लेके आना पड़े, जाना है मुझे, तो मुझे रस्सी बांध के कुछ करके कुछ ना कुछ खींच के इसको ऊपर लेके जाना पड़ेगा। तो वैसे अगर सी एल नेगेटिव मैं चाहता हूँ C L negative N A को इलेक्ट्रॉन दे, तो मुझे यहाँ पर कोई ना कोई ड्रिवन फोर्स लगाना पड़ेगा, है ना, उसके बिना ये होगी नहीं प्रोसेस। तो यहाँ पर क्या करें, अगर हम इन दोनों के बीच बैटरी कनेक्ट कर दें, अगर हम यहाँ पर लगा दें बैटरी, बैटरी। तो बैटरी क्या करेगा, Cl से इलेक्ट्रॉन खींचेगा और Na को दे देगा, है ना। ये Cl से इलेक्ट्रॉन खींचेगा और Na को दे देगा। तो यही काम यहाँ पर ये बैटरी भी कर रही है। यहाँ पर ये Na positive Cl negative ions होंगे, है ना। तो ये पॉजिटिव वाला वाला जाएगा इसके पास, नेगेटिव वाले के पास, है ना, अपोजिट चार्ज है क्योंकि अट्रैक्ट करेगा उसको। और यहाँ पर जो Cl यहाँ पर Cl negative ion present होंगे वो जाएंगे इस पॉजिटिव वाले के पास, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा कि ये Na का इलेक्ट्रॉन खींचेगा और यहाँ से होते हुए, सॉरी, यहाँ पर Cl negative का इलेक्ट्रॉन खींचेगा और यहाँ से होते हुए इलेक्ट्रॉन Na को मिल जाएगा। तो Cl change हो जाएगा आपका, Cl negative change हो जाएगा आपका Cl में, जो कि दूसरे Cl के साथ बॉन्ड बना के Cl2 में चेंज हो जाएगा, और Na प्लस चेंज हो जाएगा आपका Na में, है ना। ये हो गया। और फिर बाद में क्या होगा, Na H2O से रिएक्शन करके NaOH बना देगा, है ना। तो इस तरीके से रिएक्शन होगी। बेसिकली हो क्या रहा है यहाँ पर कि हम इलेक्ट्रिसिटी देके केमिकल रिएक्शन करा रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी देके क्या करा रहे हैं, एक केमिकल रिएक्शन। तो इस टाइप की डिवाइस को कहा जाता है Electrolytic cell. तो यहाँ से डेफिनेशन में Electrolytic cell की, a cell, a cell which converts, which convert electricity या फिर electrical energy, electrical energy into chemical energy, into chemical energy. तो हमसे क्या बोलेंगे, Electrolytic cell, सेल कहेंगे, जिसमें क्या करते हैं हम इलेक्ट्रिसिटी देके कोई केमिकल रिएक्शन कराते हैं। हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी देके कोई केमिकल रिएक्शन करवाते हैं, कोई क्या करते हैं, केमिकल रिएक्शन कराते हैं ना, जिसका मतलब है कि इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना। तो ऐसे सेल को कहते हैं हम Electrolytic cell.